नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल तिंक तेक में आपका स्वागत है सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं ताकि हमारे लेटेस्ट विडियोज आप तक पहुँचते रहें सबसे पहले बिल्कुल फ्री में Cam Scanner एप काफी popular है और फिलहाल इसे Play Store से हटा लिया गया है Security Company Kaspersky ने कहा है कि इस एप के नए अपटेट की वजह से phone malware से प्रभावित हो सकता है Cam Scanner एप काफी popular है अगर आपके smartphone में भी ये एप है तो खबर आपके लिए जरूरी है एक बड़ी समस्या है और ये समस्या एक बार फिर से Android यूजर्स के लिए है कुछ समय से लगातार Google Play Store में malware वाले एप्स मिल रही है Cam Scanner में malware पाया गया है और मुम्किन है कि इसने कई यूजर्स को प्रभावित किया हो और login details भी चुराए है Google Play Store से कुछ समय के लिए इस एप को हटाया भी गया Play Store से हटाने की वज़े है इसमें पाया गया खतरनाक module था इसका paid version अब भी Google Play Store पर उपलब्ध है Cam Scanner नाम के इस एप को Google Play Store से 100 मिलियन से भी ज्यादा बार डाउनलोग किया गया है और इसकी rating 4.6 है आम तोर पर लोग कोई भी दस्तावेच स्कैन करने के लिए इसे इस्तिमाल करते हैं कस्परस्की ने कहा है Cam Scanner असल में एक सही एप थार और इसके कोई गलत इरादे भी नहीं थे In-App Purchase और विध्यापन के जरिये ये एप पैसे कमाता है लेकिन ये अब बदल गया है और हाल के नए वर्जिन में Malicious Module वाली Advertising की Library है इस Module को Trojan Dropper Android OS ने क्रोन बताया जा रहा है कुल मिलाकर समझने वाली बात ये है कि ये एप के अंदर ही दूसरा Component चला सकता है और इसका Trojan Downloader डिवाइस को Malware से प्रभावित कर सकता है तो आपको क्या करना चाहिए अगर आपके Smartphone में भी Cam Scanner है तो मुम्किन है आपका डिवाइस इस से प्रभावित हो और ये आपके Personal Details को चोरी भी करता हो जैसे कि आपके Contacts, Bank Details और Scan किये हुए दस्तावेज और भी बहुत कुछ तो आप चाहिए तो कुछ समय के लिए आप इसे हटा भी सकते हैं चुनकि इस एप में दिखकत नहीं है इसके एक वर्जन में समस्या है इसलिए जल्द ही Company Statement जारी करके नए अपटेट के बारे में बताएगी इसके अलावा अगर आपके Mobile में Antivirus है तो Phone को Antivirus से Scan कर लें और अगर Mailware मिलता है तो तुरंत इस एप को Uninstall कर दें दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो खृपया इस वीडियो को Like करें, Share करें और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो को पुरा देखने के लिए धन्यवाद सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल थिंग टेक को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं ताकि हमारे लेटिस्ट वीडियो आप तक पहुँचते रहें सबसे पहले बिल्कुल फ्री में हम्यवाद